Hello Everyone, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Breast Cancer के बारे में। Breast Cancer यानी जब ब्रेस्ट की सेल एबनॉर्मल तरीके से ग्रो करने लग जाए। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे definition, risk factor, types of breast cancer, symptoms, investigation and treatment. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये डायग्राम में मैंने शो किया है नॉर्मल स्ट्रक्चर ब्रेस्ट का, जिसमें लोब्यूल्स है, लोब्यूल्स के अंदर एल्वियोलाई है और डक्ट्स है। लोब्यूल्स में मिल्क प्रोड्यूस होता है और जब बेबी सक करता है निपल्स को तो डक्ट के थ्रू वो मिल्क ट्रांसमिट हो जाता है। Breast Carcinoma की अगर हम Types की बात करेंगे आगे तो या तो ये इन लोब्यूल्स के अंदर मतलब मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड्स के अंदर हो जाए या फिर डक्ट के थ्रू हो जाए, ठीक है। First is definition. Breast cancer क्या होता है? ये ऐसी डिजीज़ है जिसमें ब्रेस्ट सेल ग्रो करती है out of control. Breast carcinoma या लोब्यूल्स में होता है या फिर डक्ट्स में होता है। कैंसर का सिंपली मीन ये होता है कि जो सेल्स है वो बहुत ज़्यादा प्रोलिफरेशन दिखाने लग गई है, आउट ऑफ कंट्रोल में इनकी ग्रोथ हो गई है। Second types of breast cancer, तो या ये लोब्यूल में हो जाए, लोब्यूल्स के अंदर क्या है, एल्वियोलाई जो कि मिल्क प्रोड्यूस करती है, या फिर ये डक्ट में हो जाए जिसे हम एल्वियोलर डक्ट बोलते हैं। ये वुमेन में पाया जाने वाला सबसे कॉमन कार्सिनोमा है। Next is risk factor. ऐसे कौन से पीपल ससेप्टिबल रह गए Breast Cancer के लिए? तो नंबर वन है एज। एज ग्रुप बहुत मायने रखता है। जैसे जैसे एज इंक्रीज़ होती है वैसे वैसे Breast Carcinoma होने के चांसेस वुमेन में इंक्रीज़ हो जाते हैं। ऐसी वुमेन जिनकी एज 55 इयर्स के अबव हो। ऐसे पीपल जो कि अल्कोहल ड्रिंक करते हैं, ठीक है, ड्रिंकिंग अल्कोहल भी Risk Factor में आ जाता है। Third is having dense breast tissue. Breast tissue बहुत ज़्यादा घने हैं, डेंस है, मतलब ब्रेस्ट सेल्स, ब्रेस्ट स्ट्रोमा बहुत सारा है वहाँ पर, तो ऐसे लोग ससेप्टिबल रहते हैं Breast Carcinoma के लिए।
फोर्थ इज जेंडर. Male और फीमेल का रेशियो देखें तो वन रेशियो हंड्रेड।
ऑब्वियसली फीमेल्स ज़्यादा ससेप्टिबल रहती है Breast Carcinoma के लिए। फिफ्थ इज ऐसी लेडीज़ जिनका मेनार्क बहुत अर्ली हो और मेनोपॉज बहुत डिले हो, मतलब रिप्रोडक्टिव लाइफ ज़्यादा हो, तो वो ज़्यादा ससेप्टिबल रहता है Breast Carcinoma के लिए। सिक्स, इनहेरिटेड रिस्क भी आ जाता है, ठीक है। इनहेरिटेड रिस्क में क्योंकि जीन्स इन्वॉल्व रहते हैं B R C A one and B R C A second, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, B R C A one and B R C A second. ऐसी लेडीज़ जो कि हार्मोन थेरेपी पे है, मेनोपॉज के बाद बहुत सारी लेडीज़ हार्मोन थेरेपी पे रहती है। सेवेंथ इज नलीपेरस वुमेन। ऐसी वुमेन जिनने कभी बेबी बॉर्न नहीं किया हो, ठीक है, इन्हें नलीपेरस वुमेन कहते हैं, तो ये ज़्यादा रिस्क पे आती है Breast Carcinoma के लिए। Next we will discuss types of breast carcinoma. तो या तो ये इन्वेजिव हो सकता है या नॉन इन्वेजिव। इन्वेजिव का मतलब होता है कि वो सराउंडिंग टिश्यू को भी इन्वॉल्व कर रहा है, सराउंडिंग एरियाज़ में भी स्प्रेड हो रहा है, ठीक है, ब्रेस्ट के अलावा और दूसरे एरियाज़ में भी स्प्रेड हो रहा है, तो उसे हम इन्वेजिव कहते हैं। नॉन इन्वेजिव मतलब वो उधर के उधर ही लोकलाइज्ड ही है, तो इसे हम नॉन इन्वेजिव या इन सीटू वेराइटी कहते हैं। तो इन्वेजिव भी दो जगह पर हो सकते हैं, या तो वो लोब्यूल्स में हो जैसा मैंने आपको पहले बताया, या तो फिर ये डक्ट में हो। तो ऐसा टाइप जो डक्ट में हो रहा है और इन्वेजिव हो तो उसे हम कहते हैं invasive ductal carcinoma, IDC, ठीक है। सेकेंड वैरायटी ऐसी आती है कि वो इन्वेजिव हो और लोब्यू में हो, तो हम उसे कहते हैं इन्वेजिव लोब्यूलर कार्सिनोमा, ठीक है, ILC। अब सेकेंड है नॉन इन्वेजिव और इन सीटू, तो उसमें एक तो डक्ट में हो सकता है तो उसे हम कहते हैं ductal carcinoma in situ, DCIS। या तो वो लोब्स में हो और नॉन इन्वेसिव हो तो हम उसे कहते हैं lobular carcinoma in situ, LCIS, ठीक है। इसके अलावा Types रहते हैं जो इतने कॉमन नहीं है, उसमें सबसे पहली वैरायटी आ जाती है पेगेट्स डिजीज़ ऑफ निप्पल। तो ये स्टार्ट होती है ब्रेस्ट के डक्ट से, ठीक है, डक्ट से ये स्टार्ट हो रही है और फिर धीरे धीरे ग्रो करती है, स्किन को इन्वॉल्व करती है ब्रेस्ट की और एरियोला ऑफ द निप्पल को भी इन्वॉल्व करती है, इसीलिए इसे पेगेट्स डिजीज़ ऑफ निप्पल कहा गया है, क्योंकि ये स्किन और एरियोला ऑफ द निप्पल को इन्वॉल्व कर रही है। Second variety is phyllodes tumour. Phyllodes tumour में क्या होता है, जो Breast cancer है वो ग्रो करता है कनेक्टिव टिश्यू या स्ट्रोमा जिसे हम कहते हैं ब्रेस्ट का, वहाँ पर ग्रो करता है। So phyllodes tumour connective tissue में ग्रो करने वाला। थर्ड इज एंजियोसार्कोमा। वर्ड से हम समझ सकते हैं एंजियो का मतलब होता है ब्लड वेसल, तो जो कैंसर ब्लड वेसल में ग्रो करे angiosarcoma. Fourth important variety of breast carcinoma is inflammatory breast cancer. ये कई बार पूछा गया है क्वेश्चन, इन्फ्लामेटरी Breast cancer क्या होता है? ये रेयर वैरायटी है, इसमें जो सेल्स है वो ब्लॉक कर देती है लिम्फ नोड को, जो ब्रेस्ट के पास लिम्फ नोड है उसे ब्लॉक कर देती है, जिसके कारण जो लिम्फ वेसल है वो प्रॉपरली ब्रेस्ट को ड्रेन नहीं कर पाती, जिसके कारण ब्रेस्ट स्वेल हो जाते हैं, ठीक है, रेड हो जाते हैं और वार्म हो जाते हैं, और जो ब्रेस्ट की स्किन है वो ऑरेंज पील जैसी दिखती है। सो इन्फ्लामेटरी Breast cancer में क्या हुआ, जो कैंसरस सेल्स थी उन्होंने ब्लॉक कर दिया लिम्फ नोड को जो ब्रेस्ट के पास थे, तो लिम्फ वेसल जो है वो प्रॉपरली ब्रेस्ट को ड्रेन नहीं कर पाई, जिसके कारण ब्रेस्ट स्वेल हो गए, रेड हो गए और वार्म हो गए, ठीक है, और उनके अंदर छेद छेद से हो गए जैसे ऑरेंज के छिलके में रहते हैं, इसलिए उसे हम ऑरेंज पील लाइक अपीयरेंस होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, पाउ डी ऑरेंज, ठीक है। पाउ डी ऑरेंज किसमें मिलता है हमें, इन्फ्लामेटरी Breast cancer में मिलता है।
नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कौन से क्वाड्रेंट्स इन्वॉल्व रहते हैं, ठीक है। एनाटॉमी में हमने डिवाइड किया था ब्रेस्ट को चार भागों में, ठीक है, upper left, upper middle, lower left and lower middle, ठीक है। और ये जो है ये क्या है, axillary tail of Spence, axillary tail of Spence. तो कौन सा क्वाड्रेंट में सबसे ज़्यादा Breast cancer के चांसेस मिलते हैं? तो अपर आउटर क्वाड्रेंट या फिर अपर लेफ्ट भी जिसे हम कहते हैं, तो अपर लेफ्ट क्वाड्रेंट में सबसे ज़्यादा केसेस मिलते हैं, 25% केसेस मिलते हैं अपर लेफ्ट क्वाड्रेंट में। अपर मिडिल 8% केसेस मिलते हैं। लोअर मिडिल में कितने मिलते हैं हमें, 4% केसेस देखने को मिलते हैं। और लोअर आउटर क्वाड्रेंट या लोअर लेफ्ट क्वाड्रेंट में 5% केसेस मिलते हैं। एरोला और निप्पल में 1% केसेस मिलते हैं Breast cancer के। इसके अलावा जो दूसरे अनस्पेसिफाइड है और ओवरलैपिंग जिसमें हो रही है वो 52% केसेस है, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे Breast cancer के क्या-क्या साइंस होते हैं, क्या-क्या Symptoms होते हैं। तो सबसे पहला और इम्पोर्टेंट रहता है कि एक ब्रेस्ट लम्प फील होता है। ब्रेस्ट लम्प यानी अलग सा टिश्यू जो कि नॉर्मल सराउंडिंग टिश्यू से अलग हो, थोड़ा सा कड़क हो, थिकन हो, ठीक है, थिकन टिश्यू जिसे हम ब्रेस्ट लम्प कह रहे हैं। इसके अलावा ब्रेस्ट में पेन मिलता है। तीसरा कि जो ब्रेस्ट के ऊपर की स्किन है वो रेड दिखती है और पिटेड, ठीक है, छेद छेद से रहते हैं, जैसे ऑरेंज के ऊपर, ऑरेंज के छिलके पे रहते हैं। निप्पल से डिस्चार्ज निकलना ब्लड का या कोई भी एबनॉर्मल डिस्चार्ज निकलना ब्रेस्ट मिल्क के अलावा, ठीक है, तो निप्पल से डिस्चार्ज निकलना ब्लड का या फिर discharge from nipple apart from breast milk. इसके अलावा जो स्किन है ब्रेस्ट की वहाँ पे पीलिंग, स्केलिंग या फ्लेकिंग, मतलब फ्लेक्स निकलना, झड़ना स्किन का, ब्रेस्ट की स्किन का, तो ये एक अलार्मिंग साइन हो जाता है Breast Carcinoma का। इसके अलावा ब्रेस्ट का जो साइज़ है और शेप है वो एकदम से चेंज हो जाना, सडन चेंज हो जाना, तो ये बहुत अलार्मिंग साइन है Breast Carcinoma का। और हमें पता है कैंसर का जो कॉमन साइन रहता है कि वेट लॉस हो जाता है सडन पेशेंट का, एनोरेक्सिया होता है, भूख नहीं लगना, तो ये कॉमन सिम्टम रहते हैं कोई भी कैंसर के। तो Breast cancer में भी सडन वेट लॉस होता है, एनोरेक्सिया मिलता है। इसके अलावा लिम्फ नोड्स जो है इनलार्ज मिलते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे Investigation, कैसे पता लगाएंगे Breast Carcinoma. तो सबसे पहले तो, अ, जो साइंस एंड Symptoms अपन ने डिस्कस करे वो मिलेंगे। इसके अलावा हम मैमोग्राम, मैमोग्राम में हम देख सकते हैं कुछ भी फाइब्रोएडिनोमा या किसी भी प्रकार का ट्यूमर अगर हो, यूएसजी करवा सकते हैं ब्रेस्ट की, ब्रेस्ट बायोप्सी करवा सकते हैं और जेनेटिक एनालिसिस करवा सकते हैं। Treatment में एक ही मात्र ऑप्शन है सर्जरी, ठीक है। सर्जरी में लंपेक्टोमी, वो लंप को रिमूव करो, माइसेक्टोमी मतलब ब्रेस्ट को रिमूव करो, ठीक है। सेंटिनल लिम्फ नोड्स, इसके अलावा हम रेडियोथेरेपी और कीमोथेरेपी से भी Breast cancer ठीक करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और हार्मोनल थेरेपी भी Treatment पे आ जाती है।
This is T N M staging of breast carcinoma जो कि हम आगे वाले वीडियो में डिस्कस करेंगे। So this is everything about breast carcinoma. I hope you understood the video. If you like the video, don't forget to like, subscribe to my channel. I am Dr. Prachi and thank you so much for watching.